हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने YouTube channel RPSC EDUCATION HOUSE में। आज हम करने जा रहे हैं RAS Mains Answer Writing का पार्ट थ्री। आज के हमारे दोनों क्वेश्चन बाइलैंग्वेल होंगे, यानी कि हिंदी और इंग्लिश में होंगे, और दोनों क्वेश्चन लोक प्रशासन सब्जेक्ट से होंगे, यानी कि पबेड। ये पेपर थर्ड का पार्ट सेकंड है। आइए देखते हैं हमारे पहले क्वेश्चन। तहसीलदार के कार्यों का वर्णन करें। Describe the works of tehsildar. इसका आंसर हमें फिफ्टी वर्ड्स में लिखना है। हम देखते हैं इसका आंसर किस प्रकार से लिखा जा सकता है। तहसीलदार कि तहसीलदार राज्य में राज्य का अभिकर्ता होता है, यानी कि स्टेट का एजेंट होता है तहसील के अंदर। इसके कार्य पहला भू राजस्व, समस्त तहसील क्षेत्र की कृषि भूमि का लगान आंकना, वसूली संबंधी कार्य पटवारियों के माध्यम से करवाता है। भू अभिलेख, भूमि संबंधी रिकॉर्ड तैयार करवाना एवं रखना तहसील प्रशासन का कार्य है। उप राजकोष, तहसीलदार उप राजकोष अधिकारी होता है, यानी कि लैंड रिवेन्यू, लैंड रिकॉर्ड्स और सब ट्रेजरी, ये सभी काम तहसीलदार करता है। पंजीयन, संपत्ति के विशेष रूप से भूमि तथा इमारतों के क्रय विक्रय का पंजीयन करता है। राजस्व संबंधी झगड़े यानी कि भू राजस्व अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के अंतर्गत मुकदमों की सुनवाई करता है। राशनिंग और राहत संबंधी कार्य भी करता है। रजिस्ट्रेशन और रिवेन्यू रिलेटेड जो भी डिस्प्यूट होते हैं उनकी हियरिंग भी यही करता है। हमारा अगला क्वेश्चन, सत्ता का अर्थ स्पष्ट करते हुए उसकी विशेषताओं का उल्लेख करें, यानी कि हमें बताना है कि अथॉरिटी क्या होती है और इसकी विशेषताएं क्या होती है। इसका भी आंसर हमें फिफ्टी वर्ड्स में देना है। सबसे पहले हम देखते हैं सत्ता यानी कि अथॉरिटी। अथॉरिटी आदेश देने का अधिकार और पालन करवाने की शक्ति है। सत्ता शक्ति के प्रयोग का संस्थागत अधिकार है, परंतु स्वयं शक्ति नहीं है, यानी कि जिस पोस्ट पे जो होगा वो उसकी अथॉरिटी होगी, उसकी पावर नहीं होगी। यानी कि वो अगर उस पोस्ट से हट गया तो उसके पास पावर नहीं है कि वो अपने काम या कोई आदेश दे दे। इसकी विशेषताएं क्या होती है? सत्ता निर्णय लेने, कार्य विभाजन तथा अधीनस्थों से कार्य करवाने का अधिकार है। सत्ता प्रत्येक कार्य व पद से जुड़ी होती है, यानी कि अथॉरिटी प्रत्येक कार्य की कुछ न कुछ अथॉरिटी होती है, चाहे वो कलेक्टर हो या चाहे वो किसी पोस्ट पे हो। सत्ता के साथ समान मात्रा में उत्तरदायित्व भी जुड़ा होता है, यानी कि अथॉरिटी के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है, यानी कि जो जिस पोस्ट पे होगा उसकी जितनी अथॉरिटी होगी उसके पास उतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि वो उस तरह के काम करवाए। सत्ता का प्रत्यायोजन भी होता है, डेलीगेशन भी किया जा सकता है। संगठन में ऊपर से नीचे जाने पर सत्ता की मात्रा घटती है, यानी कि जो हायर पोस्ट पे होगा उसकी अथॉरिटी ज़्यादा होगी और जो लोअर पोस्ट पे होगा उसकी अथॉरिटी कम होगी। Thank you for watching and listening. Please like, subscribe our channel. Thank you.